आज हम बात करेंगे कि गर्भवती महिला का सोने का सही तरीका क्या है, क्योंकि जिस प्रकार गर्भवती महिलाओं में आहार, डॉक्टरी परामर्श और भी बहुत सी चीज़ें ज़रूरी होती हैं, उतना ही ज़रूरी होता है गर्भवती महिलाओं में अच्छी नींद का होना। शुरुआत के दो तीन महीनों में तो महिलाओं को किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होती है, लेकिन जैसे जैसे समय बढ़ता जाता है, उनका पेट भी बढ़ने लगता है और सोने में उन्हें दिक्कत होने लगती है और वह इस प्रकार सोना चाहती हैं कि जिससे उन्हें आराम महसूस हो। लेकिन गर्भवती महिलाओं को इस बात का पता होना चाहिए कि गर्भावस्था में सोने का सही तरीका क्या है, जिससे उनको और उनके होने वाले शिशु को कोई नुकसान ना हो। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले तो प्रेग्नेंट महिलाओं को उल्टा यानी पेट के बल तो बिल्कुल भी नहीं लेटना चाहिए, क्योंकि इससे पेट पर दबाव बनेगा, जिससे शिशु को खतरा होगा और थैली फटने का डर बना रहता है। अब बात आती है कि क्या बिल्कुल सीधा पीठ के बल सोना चाहिए, तो ऐसा भी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि पीठ के बल पूरे समय पर या ज़्यादातर सोने से कमर के ऊपरी हिस्से में दर्द होने लगता है और पीठ दर्द की भी समस्या होने लगती है, जिससे कई शारीरिक समस्याएँ बढ़ जाती हैं। अब बात आती है करवट लेकर सोने की, तो सही तरीका यही है कि एक तरफ करवट लेकर ज़्यादा देर तक नहीं सोना चाहिए, क्योंकि आप जिस ओर ज़्यादा देर तक करवट लेकर सोएंगी उसी ओर धीरे धीरे शिशु सिमट कर आ जाता है और वह एक जगह ही बना रहता है, जिससे उसको मूविंग करने में कुछ दिक्कत हो सकती है। इसलिए थोड़ा थोड़ा करवट लेकर दोनों तरफ सोना चाहिए और कुछ समय सीधे पीठ के बल भी सोना चाहिए, ताकि आपका शिशु हर तरफ आराम से घूम फिर सके। बस याद रखें कि आपको पेट के बल नहीं लेटना है और ना ही एक ओर तक ज़्यादा करवट लेकर सोना है।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें।